दोस्तों, प्लैनेट अर्थ पर जितने भी फूड्स अवेलेबल हैं उन सब में से दूध की अगर मैं बात करूं तो इसका कोई मुकाबला नहीं है। दूध अपने आप में एक कंप्लीट फूड है, क्योंकि इसके अंदर अगर हम विटामिन सी को छोड़ दें तो इसके अलावा हर एक विटामिन, हर एक मिनरल, हर एक न्यूट्रिएंट आपको मिल जाता है। लेकिन इतना अच्छा होने के बावजूद भी बहुत सारे लोग जब इसको लेते हैं तो उनको इसको लेने से प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। कुछ लोगों को ब्लोटिंग की शिकायत हो जाती है, कुछ को इंडाइजेशन हो जाता है, कुछ को ये सूट नहीं करता है और कुछ लोगों को तो एलर्जी तक हो जाती है। ऐसा इसलिए नहीं होता है कि दूध के अंदर कोई कमी है दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अक्सर लोग दूध को गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं और उसकी वजह से उनके अंदर ये प्रॉब्लम्स पैदा होती हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी कॉमन मिस्टेक्स के बारे में बताने वाला हूं जो कि हम लोग अक्सर दूध पीते समय करते हैं और जिसकी वजह से हमें दूध पीने में प्रॉब्लम्स होती हैं और हम दूध को अवॉइड करने लगते हैं। इसके साथ साथ कुछ लोगों के अंदर lactose intolerance भी होती है, तो ऐसे लोग भी दूध को अवॉइड करते हैं। अगर आपके अंदर lactose intolerance है तो आपके लिए भी इस वीडियो के एंड में मैं एक बहुत अच्छा फॉर्मूला बताऊंगा जिसकी मदद से आप इस प्रॉब्लम को भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है दोस्तों और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, सबसे पहली और सबसे कॉमन मिस्टेक जो कि अक्सर लोग करते हैं, वो भी स्पेशली गर्मियों के मौसम में, वो ये कि हम दूध को ठंडा या चिल्ड करके लेते हैं। दोस्तों, अगर आप दूध को ठंडा करके या चिल्ड करके लेते हैं या उसमें बर्फ़ डाल देते हैं तो उसकी वजह से दूध की जो डाइजेस्टिबिलिटी है, यानी दूध के हज़म होने की जो क्वालिटी है, वो कम हो जाती है और आपको दूध जो है वो भारी महसूस होता है पेट में, आसानी से हज़म नहीं होता है और इसकी वजह से आपको इंडाइजेशन, गैस और ब्लोटिंग वगैरह की शिकायत होती है, डकारें खट्टी खट्टी आपको आ सकती हैं। तो आपको इसलिए हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि आप कभी भी ठंडा दूध नहीं इस्तेमाल करें। अगर आपको दूध को लेना है तो आप हमेशा गर्म दूध को इस्तेमाल करें। तेज़ गर्म दूध भी आप ले सकते हैं, हल्का गर्म दूध भी आप ले सकते हैं, या फिर अगर आपको गर्म पसंद नहीं है तो आप रूम टेम्परेचर वाला दूध भी ले सकते हैं, लेकिन ठंडा, चिल्ड या बर्फ़ वाला दूध आपको नहीं लेना चाहिए। दूसरी कॉमन मिस्टेक जो कि अक्सर लोग करते हैं वो ये कि आप दूध के साथ फ्रूट्स को ऐड कर लेते हैं। दोस्तों, अक्सर हम ये सोचते हैं कि दूध के साथ अगर हम फ्रूट्स को ऐड कर लेंगे तो उसकी वजह से दूध की जो न्यूट्रिशन है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा और हमें और भी ज़्यादा फ़ायदा इससे मिलेगा। लेकिन अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा आपको दूध के साथ कोई भी फ्रूट ऐड नहीं करना चाहिए। अगर आप दूध के साथ फ्रूट्स को ऐड कर देते हैं तो उसकी वजह से आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पे एक्स्ट्रा लोड पड़ता है और आपको इंडाइजेशन, गैस, ब्लोटिंग और भारीपन की शिकायत हो सकती है, अपच की शिकायत आपको हो सकती है और इसीलिए आपको दूध के साथ किसी भी तरह का फ्रूट ऐड नहीं करना चाहिए।
एक चीज़ और जो मैंने प्रैक्टिकली बहुत कॉमनली देखी है कि अगर आप दूध के साथ फ्रूट्स लेते हैं तो उसमें आप कई बार कुछ एडिशनल चीज़ें भी मिला देते हैं टेस्ट के लिए। हम कई बार चीनी भी मिला देते हैं, या अगर आप शेक बना रहे हैं या कोल्ड कॉफ़ी आप बना रहे हैं तो उसके अंदर हम लोग एडेड क्रीम डाल देते हैं। और इस तरह की चीज़ों को डालने से दूध जो है और भी ज़्यादा हैवी हो जाता है और जो लोड है डाइजेस्टिव सिस्टम पे हमारे वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। सिर्फ दो फ्रूट्स ऐसे हैं जो कि आप दूध के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, एक है बनाना और दूसरा है मैंगो। लेकिन इन दोनों को भी जब आप ऐड करते हैं तो मेक श्योर करिए कि आप इसके साथ कोई और चीज़ ऐड नहीं कर रहे हैं, आप शुगर वगैरह ऐड नहीं कर रहे हैं, क्रीम वगैरह ऐड नहीं कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप क्रीम या शुगर डाल के या इसको शेक बना के आप इस्तेमाल करेंगे तो उससे आपके अंदर वेट गेन होना शुरू हो जाएगा, मोटापा बढ़ना शुरू हो जाएगा, जो कि कोई अच्छी चीज़ नहीं है। तीसरी कॉमन मिस्टेक है दोस्तों, खाना खाने के साथ दूध को इस्तेमाल करना, या खाना खाने से जस्ट पहले दूध को लेना या खाना खाने के जस्ट बाद दूध पी लेना। ये एक ऐसी कॉमन मिस्टेक है दोस्तों जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। जैसा कि आपको थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि दूध अपने आप में एक कंप्लीट मील होता है, तो अगर आप इसे किसी खाने के साथ ले लेते हैं तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि आप डबल मील ले रहे हैं और इसकी वजह से आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पे इसका बुरा असर पड़ता है और आपके अंदर इनडाइजेशन, लूज मोशन और एसिडिटी जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर आप खाना खाने के बाद दूध लेना चाहते हैं तो कम से कम दो घंटे का गैप आप ज़रूर रखिए, या खाना खाने से दो घंटे पहले आप दूध ले सकते हैं। इस दो घंटे के दौरान आपको दूध कभी भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और दोनों चीज़ों के बीच में एक सेपरेशन आपको ज़रूर रखना चाहिए। चौथी और सबसे ज़्यादा कॉमन मिस्टेक है दूध के अंदर चीनी डालकर पीना। दोस्तों बहुत सारे लोग, मैं इनफैक्ट मैं कहूँगा 99.9% लोग दूध के अंदर चीनी डालकर इस्तेमाल करते हैं। दूध के अंदर जब आप चीनी डाल देते हैं तो उसकी वजह से दूध के अंदर कैलोरीज बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं और दूध के अंदर कैलोरीज के साथ साथ कुछ केमिकल्स भी पहुंच जाते हैं जो कि इस शुगर के अंदर मौजूद होते हैं। जितनी भी रिफाइंड शुगर्स होती हैं दोस्तों, ये सब की सब केमिकली प्रोसेस्ड होती हैं जिनसे आपको हर कीमत पर बचना चाहिए। इनफैक्ट इसके बारे में मैंने एक कंप्लीट डेडिकेटेड वीडियो भी बनाई हुई है जिसमें मैंने आपको बताया था कि शुगर आपकी बॉडी के लिए कितनी ज़्यादा बुरी है और इसको सिर्फ अगर आप चौदह दिन के लिए छोड़ देते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर कितने अच्छे पॉजिटिव बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। ये वीडियो अगर आपको देखनी है तो आप हमारे चैनल पेज को जाके सर्च कर सकते हैं। दोस्तों दूध के अंदर एक नेचुरल शुगर होती है जिसको लैक्टोज बोलते हैं और ये दूध को एक नेचुरल सी हल्की सी मिठास प्रोवाइड करती है। इसीलिए आपको दूध के साथ किसी भी तरह की चीनी मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि दूध अपने आप में भी एक स्वीट चीज़ है। लेकिन होता क्या है, क्योंकि हमें आदत है चीनी डाल के पीने की, तो उसकी वजह से हमें वो फीका ही लगता है। तो अगर आप दूध को फीका लेना शुरू कर देते हैं तो शुरू में कुछ दिन आपको शायद लगेगा कि दूध फीका है, लेकिन जब आपके टेस्ट बड्स को इसकी आदत पड़ जाएगी, आपकी बॉडी अडेप्ट हो जाएगी, तो दूध के अंदर जो मौजूद नेचुरल शुगर है वो आपको फील होनी शुरू हो जाएगी और उसके बाद आपको दूध का जो टेस्ट है वो बुरा नहीं लगेगा, बल्कि फिर आपको चीनी डाल के पीना जो है वो बुरा लगने लगेगा। तो दूध में चीनी डाल के पीना भी एक बहुत बड़ी मिस्टेक है जिससे आपको बचना चाहिए। पांचवी मिस्टेक जो कि अक्सर लोग करते हैं दोस्तों, वो ये कि आप दूध के साथ नमकीन चीज़ें खाना स्टार्ट कर देते हैं।
अक्सर हम लोग जब दूध पीते हैं तो उसके साथ हम कोई स्नैक्स ले लेते हैं, कोई बिस्किट्स ले लेते हैं जो कि नमकीन हो सकते हैं, या कोई पराठा ले लेते हैं, या सैंडविच बना के खा लेने लगते हैं। दोस्तों, दूध के साथ नमक जो है वो एक विपरीत आहार है। आयुर्वेद के अकॉर्डिंग आपको दूध के साथ नमक बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, ये आपके लिए सूटेबल नहीं होता है। तो इसीलिए अगर आप दूध के साथ कोई नमकीन स्नैक लेते हैं, कोई नमकीन खाने लगते हैं, कोई चिप्स खाने लगते हैं, बिस्किट्स खाने लगते हैं, तो उसकी वजह से आपकी बॉडी के ऊपर इसका निगेटिव इफेक्ट पड़ता है और आपके अंदर इसके इंडाइजेशन होने के चांसेस और इसका इंटॉलरेंस होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आपको दूध के साथ कोई भी नमकीन चीज़ नहीं खानी चाहिए। दोस्तों, milk को लेकर तीन सबसे कॉमन क्वेश्चन हैं जो कि अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कैसे आपको दूध पीना चाहिए, दूसरा है कि कब आपको दूध पीना चाहिए, और तीसरा है कि आपको अगर लैक्टोज की इंटॉलरेंस है तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कब आपको दूध पीना चाहिए। दोस्तों, रात को सोते समय दूध पीना जो है वो बेस्ट माना जाता है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं जो कि दूध को हज़म करते हैं वो शाम के नंबर में ज़्यादा एक्टिवेटेड रहते हैं। अब सवाल आता है कि कैसे आपको दूध को पीना चाहिए। तो दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया, दूध को हमेशा गर्म ही इस्तेमाल करना चाहिए और हमेशा सिप बाई सिप इसको आपको पीना चाहिए और बैठ के पीना चाहिए। तीसरा मोस्ट कॉमन क्वेश्चन जो है वो ये कि आपको अगर lactose intolerance है तो आपको क्या करना है। दोस्तों, lactose intolerance वो प्रॉब्लम है जिसके अंदर आपकी बॉडी जो है वो लैक्टोज यानी जो शुगर इसके अंदर पाई जाती है उसको अपने उससे एलर्जिक होती है, यानी आप उसको लेते हैं तो प्रॉब्लम आपको होने लगती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आपके अंदर होती हैं अगर lactose intolerance है तो। तो इस lactose intolerance को दूर करने के लिए आपको क्या करना होता है, इसके लिए आपको दूध के साथ अदरक का इस्तेमाल करना होता है। और स्टार्टिंग आपको करनी होती है बहुत कम क्वांटिटी से और फिर धीरे धीरे ग्रेजुअली आपको इसको बढ़ाना होता है। अब कैसे करना होता है वो मैं आपको बता देता हूँ डिटेल में। आपको क्या करना है, स्टार्टिंग में आपको आधा या आधे से भी कम कप दूध लेना है, उसको गर्म करना है। जब इसमें बॉईल आने लगे तो इसमें थोड़ा सा एक टुकड़ा आप अदरक का डाल दीजिए और इसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए, फिर छान के इसको आप इस्तेमाल कीजिए। शाम के नंबर में या रात के नंबर में ही इस्तेमाल करना, दिन में नहीं करना। स्टार्टिंग आपको करनी है आधा या आधे से भी कम दूध से। पहले दिन जब आप लेंगे तो आप देखिए आपकी बॉडी कैसे इससे रेस्पॉन्ड करती है। हो सकता है स्टार्टिंग में आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो, लेकिन जितनी नॉर्मली आपको होती है उससे डेफिनेटली कम ही होगी। उसके बाद अगर आपको हल्की फुल्की प्रॉब्लम रहती है तो आप एक दिन के गैप से इसको ले सकते हैं। अदरवाइज़ ज़्यादा प्रॉब्लम अगर आपको नहीं लग रही है तो आप रोज़ाना भी इतना ही दूध लेना शुरू कर दीजिए, यानी आधा या पाव जितना भी आप ले रहे हैं उतना दूध आप कप में लेना स्टार्ट कर दीजिए। लगभग 15 से 20 दिन के बाद जब आपको लगे कि इतना दूध अब आपको सूटेबल होने लगा है, यानी आपको इससे इतनी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, उसके बाद आप धीरे धीरे क्वांटिटी बढ़ाइए। आधा कप के बाद आप थ्री फोर्थ कप कर दीजिए इसको, फिर पंद्रह दिन आप थ्री फोर्थ कप लीजिए। इस तरह से फिर पंद्रह दिन बाद आप उसको एक कप कर दीजिए। ऐसे धीरे धीरे आपको बढ़ाना है अपनी बॉडी के अनुसार। आपको ये नोटिस करना है कि मेरी बॉडी कैसे रेस्पॉन्ड कर रही है, and I am sure over the period of time आपकी बॉडी जो है वो हैबिचुअल हो जाएगी इस लैक्टोज़ की और आपके जो जो इंटॉलरेंस है वो कम हो जाएगी।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन तो ज़रूर प्रेस करिए ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.